सुप्रभात बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है एकार्थक प्रतीत होने वाले शब्द। एकार्थक क्या होते हैं बेटा? एक जिन शब्दों का प्रयोग मात्र एक ही अर्थ में किया जाता हो, कि जिन शब्दों का प्रयोग मात्र एक ही अर्थ में किया जाता है, वो क्या होते हैं? एकार्थक शब्द होते हैं। हिंदी भाषा में ऐसे शब्द बहुत ज़्यादा आपको मिल जाएँगे, जिनके ऊपर देखने का अर्थ में जो हम देखेंगे तो उनमें कोई अंतर दिखाई नहीं देगा हमें। लेकिन उनके अंदर इतने गूढ़ार्थ यानी कि रहस्य है कि उन पर दृष्टि डालें तो क्या होता है उसमें अंतर अपने आप ही स्पष्ट हो जाएगा। उनका प्रयोग पूर्ण रूप से विचारे बिना नहीं किया जाना चाहिए। यहाँ कुछ ऐसे ही शब्द दिए हुए हैं, उसमें हमें क्या करना है, सिर्फ़ अंतर जानना है कि हमें कब कौन से शब्द का प्रयोग करना चाहिए। तो देखते हैं। आमंत्रण में किसी अवसर पर सम्मिलित होने की प्रार्थना, यानी कि जैसे कोई छोटी मोटी पार्टी वगैरह होती है ना, या फिर जैसे हम किसी समूर्त करते हैं घर का, दुकान का, उस पर हम क्या करते हैं, आमंत्रण, ऐसा बुलावा देते हैं। और निमंत्रण क्या होता है, भोजनादि के अवसर पर बुलाना, जैसे हम शादी ब्याह में बुलाते हैं और या फिर अन्य कोई प्रोग्राम करते हैं, सिर्फ उसमें क्या होता है, तुम्हें जीमना ही हो, तो उसमें क्या हो जाएगा, ये निमंत्रण देना सेट हो जाएगा, ठीक है। अगला है घर। घर क्या होता है भाई, परिवार से संबंध रखने वाला निवास स्थान, उसको हम क्या कहें, कहते हैं घर। और आवास रहने का कोई भी स्थान, कि जहाँ मन किया वहीं पर रह गए। घर का तो ठिकाना होता है भाई, और आवास का कोई भी ठिकाना नहीं होता। आगे है अर्चना, धूप दीप आदि से देवता की औपचारिक सेवा, यानी कि पूजा करने की सारी सामग्री जब हमारे पास में होती है तो उसमें हम क्या करते हैं, अर्चना। और पूजा बिना किसी सामग्री के भक्तिपूर्ण विनय भाव से ईश्वर की स्तुति प्रार्थना करना, कि भाई ना तो प्रसाद है, ना धूप है, ना दीप है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ खाली पूजा में क्या हो रहा है, हाथ जोड़े ही जा रहे हैं, बस मन से पूजा हो रही है ये। अगला है, ये तो इस पूजा का मतलब तो दिखावा हो गया भाई, इतनी सारी चीजें लाएँगे तो हम दिखावा करके पूजा कर रहे हैं। और इस पूजा का मतलब ये है कि मन से पूजा की जा रही है। अगला है अनिवार्य, भाई जिसके बिना कार्य संभव न हो, भाई कि इस कोई वस्तु है, उसके बिना हम कुछ आगे कर ही नहीं सकते। तो उसको क्या कहेंगे भाई? अनिवार्य है भाई वो तो। एक आवश्यक आवश्यक ज़रूरी नहीं भी होगी तो उसके बिना भी काम चल सकता है। तो अनिवार्य और आवश्यक में आप फ़र्क समझेंगे। अगला है अभिनंदन। वे किसी महान व्यक्ति का किसी विशेष कार्य अथवा अवसर पर विधिवत सम्मान करना। अभिनंदन कब होता है? जब कोई बड़े नेता लोग आते हैं या कोई वीआईपी आदमी हम अपने स्थान, घर पे, स्कूल में कहीं भी बुलाते हैं तो वहाँ पर क्या होता है? कौन सा शब्द यूज़ करेंगे? अभिनंदन। और स्वागत स्वागत में तो सभी व्यक्ति आ गए कि सम्मानपूर्ण व्यवहार, सभी व्यक्ति आ जाते हैं। अभिनंदन में कुछ एक फ़ेमस ही आते हैं। अगला है इच्छा। किसी वस्तु के प्रति मन की लगन का भाव और अभिलाषा क्या होती है? कोई विशेष इच्छा। इन दोनों में भी अंतर है। ये वैसे तो दोनों के पर्यायवाची हैं एक दूसरे के ये, लेकिन जब इनको गहराई से देखेंगे तो अंतर नज़र आता है कि इच्छा क्या है भाई? किसी वस्तु के प्रति मन में भाई हमें तो ये चीज़ लेनी है, मेरी तो ये इच्छा है। जैसे कोई हम बाज़ार जाते हैं, कोई भी वस्तु देख लेते हैं तो हमारी इच्छा हो जाती है कि ये भी ले ले, ये भी ले लें। और अभिलाषा कोई विशेष इच्छा, यानी कि हर हर चीज़ में इच्छा नहीं, कोई विशेष चीज़ ही दिखे तब हम अपनी अभिलाषा प्रकट करें। अगला है अधिक। अधिक का मतलब होता है ज़्यादा और पर्याप्त का मतलब होता है आवश्यकता के अनुसार, ठीक है। अगला है अस्त्र, जो हथियार फेंक कर चलाया जाता है। फेंक कर क्या चला, चलाते हैं भाई? तीर, भाला, ऐसे हथियार होते हैं। और शस्त्र क्या होता है कि जो हथियार हाथ से पकड़कर चलाए जाते हैं, जैसे गदा, तलवार। तो अस्त्र शस्त्र में फर्क समझे आप। अगला है अपराध, सामाजिक और सरकारी नियमों का उल्लंघन, इसको तो क्या कहते हैं? अपराध। आपने नाम सुना होगा ना, मूवी देखते हो तब कि अपराधी पकड़ा गया। और पाप क्या होता है? नैतिक एवं धार्मिक नियम तोड़ने वाला। जैसे कोई हमारे मंदिरों में कोई बात होती है ना, जैसे पूजा वगैरह वाली, उसमें जो भी नियम तोड़ता है उसको हम क्या कहते हैं ना कि पाप लगेगा। और अपराध और पाप में अंतर होता है। आगे है अवस्था, जीवन का बीता हुआ भाग। अवस्था जो जीवन में जितना समय बीत गया उसको कहते हैं। और आयु पूर्ण, पूरा, पूर्ण का मतलब पूरा जीवन काल, ठीक है। और उम्र किसी विशेष समय पर अवस्था। भाई उम्र का मतलब तो भाई कितने साल के हो गए, इस बात के बारे में पूछ रहे हो। आयु क्या होगी? भाई मेरी पूरी आयु में, जैसे हम उदाहरण देते हैं ना तो अपने पूरे जीवन काल की बात हो रही है। और अवस्था क्या होती है? जीवन का बीता हुआ भाग। अगला है अमूल्य, जो वस्तु मूल्य देकर भी प्राप्त न हो सके। भाई बहुत ही कीमती हो, उसे हम क्या कहेंगे? अमूल्य, कि हम लेना चाहते हैं लेकिन उसका तो कोई मोल ही नहीं है। और बहुमूल्य, जिसका बहुत मूल्य देना पड़े, यानी कि अधिक पैसे देने पड़े। अगला देखिए, अभिमान क्या होता है? प्रतिष्ठा में स्वयं को दूसरों से श्रेष्ठ समझना। और अहंकार क्या होता है? ये ये घमंड करना, झूठा घमंड, यानी यहाँ तो कोई काम कर रखा है उसके ऊपर अपनी श्रेष्ठता दिखाना होता है। और अहंकार मतलब काम कुछ भी नहीं है, झूठ मूठ में ही झूठा घमंड दिखा रहा है कि मैं कुछ हूँ। अगला है अनुमति, किसी कार्य के लिए सहमति लेना। और आज्ञा, बड़े द्वारा छोटे को कुछ करने के लिए कहना। अनुमति क्या हो गई और आज्ञा में अंतर हुआ। अनुमति क्या है भाई? भाई सहमति लेना, एक दूसरे के विचार आपस में मिलाना। और आज्ञा क्या हो गई? भाई जो छोटे होते हैं वो बड़ों से कुछ करने के लिए कहना वो, या ऑर्डर देना, जिसको तुम इंग्लिश में बोलते हो वो। और आदेश, आदेश कौन देता है भाई? किसी अधिकारी द्वारा दिया गया निर्देश, उसको हम क्या बोलेंगे? आदेश। जैसे कोई टीचर बोलता है तो हम क्या कहते हैं? जैसे तुम पानी के लिए जाते हो, वहाँ पर क्या होती है आपकी अनुमति शब्द, कि आप अनुमति लेते हैं, ठीक है, आप आज्ञा मानते हैं। और आदेश कब? जब टीचर कुछ आपको बता रहा हो और आपको मानना जरूरी हो, वो क्या हो जाएगा? आदेश। अगला है निर्बल, जिसमें उपयुक्त बल का अभाव हो, निर्बल। और दुर्बल क्या होता है? जिसमें रोग आदि के कारण बल में कमी हो। भाई यहाँ तो पहले से ही कम हो बल, और यहाँ पर बीमारी के कारण बल कम हो गया हो, तो निर्बल और दुर्बल में अंतर समझ में आया। अगला है करुणा, दूसरों का दुख देखकर पिघल जाना, ठीक है। और दया, दूसरों के दुख को देखकर उसे दूर करने की स्वाभाविक इच्छा। करुणा तो सिर्फ पिघल जाना दूसरे के दुख को देखकर, और दया में उसे देखकर उस, उसकी कार्य करने की इच्छा होती हो। तो इसी तरह से आगे भी आपको सारे करने हैं, ठीक है। मैंने पंद्रह पढ़ा दिए हैं, उससे आगे तुम खुद पढ़ोगे और जितने भी हैं कंप्लीटली लिखोगे और याद करोगे। धन्यवाद।